हम से जादा मुसीबत की रोटी किसी नहीं काई है हम जमीन से जुड़े हुए लोग हैं क्या हमें इसी देश के अंदर जूंटन खाने के लिए मजबूर नहीं किया इस देश की भुकमरी ने किया है कि आखिर हम सपाई के कारी को ही क्यों करते हैं और कोई कारी क्यों नहीं करत तो भारत देश की सामाजी, का समानता हमें यह इजाजत नहीं देती है, कि हम कोई और कारी करें, मुझे नहीं लगता, पूरे देश के किसी गाम में हमारा वानमी की बाई चाय बेच सके, पकोड़े बेच सके, हम अगर तो अपनी जाती भी हमें चुपाने पड़े हम चुपाएंगे लेकिन चोटे-चोटे रोजगार अपने हम इस्तापित करेंगे भारत देश के अंदर जो सामाजिक अस्मानता है उसका दंस अगर कोई जेल रहा है तो हम लोग जेल रहे हैं इससे कैसे बचा जाए इस सामाजिक अस्मानता का जो हमें नुकसान हो रहा है इससे हम कैसे बचें इस पर चिंतन करने की आवेश्यक्ता है सामाजिक असमानता की जो बुराई है हमारे किस तरह से मार्ग को रोकने का काम करती है हम उस सामाजिक बुराई का सबी लोग किसी न किसी रूप से दर्द सेहन कर चुके है या कर रहे है आज हमारे लोग जब ये कहते हैं कि आखिर हम सपाई के कारी को ही क्यों करते हैं और कोई कारी क्यों नहीं करते हैं तो भारत देश की सामाजी का समानता हमें यह इजाजत नहीं देती कि हम कोई और कारी करें क्या आप 90 परसेंट भारत देश के अंदर चाय बेच सकते हैं किसी गाउं में मुझे नहीं लगता कि पूरे देश के किसी गाम में हमारा वानमी की बाई चाय बेच सके पकोड़े बेच सके ऐसा कोई गाम नहीं है सहर में भी उसे अगर ये कार करना है तो वो भी अपनी जाती चुपा के करना पड़ेगा ये सामाजिक असमानता है इस सामाज का समन्ता को हम जहल रहे हैं हमारा प्रतेक भाई जहल रहा है इस कारण हमारे रोजगार जो हम छोटे-छोटे रोजगार करना चाहते हैं उसमें हमें सफलता नहीं मिलती आखिर हमारे पास भागदोर करने के बाद एक ही कारे बचता है यह चाला है, शपाय का कार, क्योंकि इसे देने में किसी को कोई आपती नहीं है, मैंने एक बात कही है आपसे, कि हर आदमी इसका दंस जेल रहा है, इसका नुकसान उठा रहा है, सभी ने नुकसान उठाया और आज भी उठा रहा है, तो इस सामाजिक असमानता को दूर करने के लिए हमें सभी को जिंतर मंधन करना है इसका हमें सभी ने समाधान निकालना है मिलकर के राजनेतिक असमानता ये भी आप सभी बैटे हुए देख रहे हैं कि जो हमें राजनेतिक प्रतिनेति तो मिलना चाहिए था, क्या हमें मिला है, आज कि तीस से पेंतिस लाग वालमी की दिल्ली के अंदर रहते हैं, देश को 75 साल आज़ादुए हो गए, क्या पेंतिस लाग जनसंक्या के आधार पर, क्या दिल्ली के अंदर हमें प्रतिनिदित मिला है नहीं मिला है जितना मिला है क्या उसके साथ नियाय हुआ है नहीं हुआ है तो हम राजनेतिक असमानता के भी शिकार लोग है राष्टा कहां से निकलेगा राष्टा कौन निकालेगा राष्टा हम सम मिलकर के निकालेंगे क्योंकि हर राष्टा बैट करके जब हम विचार करते हैं तो विचार से राष्टा जरूर निकलता है लेकिन उस विचार को हमें सुनना होगा जहां बुद्ध जीवी खिटा हो उस बुद्ध जीवी के विचार को हमें सुनना होगा इतने लोग खिटे हुए हैं यहां खिटे होने में प्रमुक रूप से दो चीज खर्चुई हैं समय खर्चुआ है धन खर्चुआ है इसका हम सदिप्योग कैसे कर पाएंगे कुछ पर आप आमंत्रित अतितियों को अगर हम नहीं सुनेंगे तो हमने जो समय निकाला है इस आयोजन पर हमने जो खर्च किया है उसका लाब हमें नहीं होगा अभी मैं देख रहता खाने को लेकर के बड़ी भाग दौड़ शुरू हो गई थी अभी तो भूप का टाइम ही नहीं हुआ है क्या हम इतने भूपे हैं कि दो घंटे हम बैट करके अपने विचारों को अपने महापरसों के विचारों को नहीं सुन सकते जब हम अपने महापुर्सों का विचार ही नहीं सुनेंगे उनका मार्वदर्सन ही नहीं सुनेंगे तो फिर हम समाधान कैसे निकालेंगे समस्या हमारी है और हम ये सोचें कि समस्या का समाधान कोई दूसरा में कोज़ के देगा नहीं देगा उसका समाधान हमें खोजना पड़ेगा सरकार के सामने भी समाधान के जो हमें प्रिस्ताव हैं वो हमें रखने पड़ेगे सरकार को हमें अबगत कराना पड़ेगा कि हमारी ये समस्या है अब गर आप इस तरह से समाधान करेंगे तो हमारी समस्या का समाधान होगा जब हम उसके संग्यान में अपनी बात को सरकार के में देंगे मुझे लगता है एक समाधान निकलेगा हमें ये भी विचार करना पड़ेगा कि हम पढ़ने के बाद कोई जरूरी नहीं होती कि सभी को नोखरी मिल जाए हमें कि ब्योपार की तरब भी अपने कदमों को बढ़ाना पड़ेगा कि छोटे छोटे लगूत देओ कि अगर हम खोलेंगे कि मैं मानता हूं कि हमारी सामाजी का समानता हमारे मार्ग में बात आएगी है लेकिन कोई बात नहीं कि हम अगर तो अपनी जाती भी हमें चपानी पड़े हम चपाएंगे लेकिन चोटे-चोटे रोजगार अपने हम इस्तापित करेंगे कि मैं कि अभी आपसे बात कही थी कि हर आदमी ने इसको जहला है और जहल रहा है मैंने भी जहला है उसन 1975 में नुईडा के अंदर ब्रिजवासी कम्प्योूटर टाइपिंग इस्टीतूट कहला था तो है ने अवाजसी 15 में DRY वासी कम्प्यूटर टाइपिंग इस्टीतूट है जब तक पता नहीं चली तब तक वो इस्टिटूट चला और जब पता चल गई कि वालमी की समाज के लोग है तो वो इस्टिटूट बंद हो गया मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि केवल सम्मान से बात नहीं बनेगी हमें रोटी भी चाहिए और रोटी के लिए हमें रोजगार भी चाहिए रोटी के लिए हमें रोजगार भी चाहिए क्योंकि हम से ज़्यादा मुसीवत की रोटी किसी ने नहीं खाई है हम से ज़्यादा मुसीवत की रोटी किसी ने नहीं खाई है हम जमीन से जुड़े हुए लोग है क्या हमें इसी देश के अंदर जूंटन खाने के लिए मजबूर नहीं किया इस देश की भुकमरी ने किया है हमारे लोगों ने जूंटन खाई है और कोई ये कहा कि नहीं खाई है तो दादा जी से पूछ लेना पता लग जाईगी हमारी बेहनों ने घर घर जा करके जाड़ू लगाई है एक एक रोटी एक हिट्टी करके हमारे लोगों ने गुजारक किया है हमने संगर्स किया है लेकिन चोरी करके नहीं खाई है बदमासी करके नहीं खाई है और हमने जाड़ू लगाई है हमारी मजबूरी है अच्छे काम करने वाले लोग बैटे हुए जितना संगर्स हमने किया है यानि हमारी समाज ने किया है उतना किसी ने नहीं किया है आज पिचेतर साल की आजादी में 25-25 साल हमारा सपाई करमचारी नौकरी करता है लेकिन वो पर्मानेंट नहीं होता ये दुख का विशह है वो कच्छे में ही रिटार हो जाता है ये कितने दुख की बात है अगर रिटार हो जाए उसे पैंसन नहीं मिलती रिटार्मेंट का उसे पैसा नहीं मिलता 6-7 साल हो गई जिन लोगों ने करज लेकर के अपनी बेटी की शादी करी कि रिटारी के पैसे पर मैं उस पैसे को चुकता कर दूँगा आज उन लोगों के घर बिखने लग रहे है इससे बड़ा चिंता तब इससे क्या हो सकता है ये हमारी सामाजिक हकीकत है क्या लोगों को नजर नहीं आती क्या सरकारों को नजर नहीं आती जो सदस से नहीं बन सकते थे ग्राम पंचाइट का हमने उन्हें दिल्ली का मुख्यमंत्री बना दिया क्यों बनाया? क्यों बनाया मुख्यमंत्री? कि ठेके दारी बरता खतम कर दी जाएगी क्या हमने आख बंद करके बोट नहीं दिया? रिजल्ट क्या निकला? कि क्यों जब भी ठगे जाते हैं तब हम ही ठगे जाते हैं तो हमें इस ठगी से बचना है हमें यह देखना है कि हमारा कौन मित्र है कौन दुस्मन है कौन हमारा बहला कर सकता है कौन हमारा बहला नहीं कर सकता जो हमारा बहला करेगा हमें उसके साथ खड़ा होना है और जिस से ह में बहले की उमीद नहीं है उसे हमें अपने आपको दूर रखने की जरूरत है